Jai Hind, Sainik Samachar India YouTube channel में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। ये वीडियो डिफेंस पेंशनर्स के लिए है और ये एक एजुकेशनल वीडियो है। इस वीडियो में हम वो 25 गोल्डन पॉइंट्स जानेंगे जो एक पूर्व सैनिक को हमेशा ध्यान में रखने की ज़रूरत है। यानी किसी सैनिक के रिटायरमेंट के बाद इन 25 पॉइंट्स को ज़रूर चेक कर लें। इनमें यदि कोई गलती, मिस्टेक, करेक्शन है तो समय पे करवा के रखें। आइए एक एक करके मैं आपको इन 25 गोल्डन पॉइंट्स के बारे में बताता हूँ। पूर्व सैनिकों के लिए रिटायरमेंट के बाद ध्यान में रखने वाली 25 महत्वपूर्ण बातें। सबसे पहली, after retirement you did not register yourself at Zila Sainik board and you don't have Zila Sainik board identity card. यानी रिटायरमेंट के बाद सबसे पहले आपको अपने आप को अपने जिला सैनिक बोर्ड में रजिस्टर करवाना है और वहाँ से जिला सैनिक बोर्ड से आइडेंटिटी कार्ड को प्राप्त करना है। दूसरा पॉइंट है, your permanent home address has not been changed in service records and discharge book. यानी रिटायरमेंट के पहले या रिटायरमेंट के बाद आपका जो परमानेंट होम एड्रेस है वो चेंज हो चुका है, लेकिन आपने अपने सर्विस रिकॉर्ड और डिस्चार्ज बुक में चेंज नहीं करवाया है तो चेंज करवा लें। तीसरा पॉइंट है, you are having a pension book in which your wife's name is written as nominee only. यानी आपके पास में डिस्चार्ज बुक है, उसके अंदर आपकी वाइफ का नाम केवल नॉमिनी के रूप में लिखा हुआ है और इस नॉमिनी के रूप में लिखे होने के कारण आप जो आपके पेंशन अकाउंट में जो बकाया पैसा होगा वो ही आपकी नॉमिनी को मिल पाएगा। यदि फैमिली पेंशन के लिए या जॉइंट डिक्लेरेशन के लिए आप अपने वाइफ का नाम ऐड करवाना चाहते हो तो उसको ऐड करवा के और अपने डिस्चार्ज बुक में अपडेट करवाएं। अगला पॉइंट है, in your PPO your wife's name and date of birth are not written. यानी आपके पीपीओ में आपकी पत्नी का नाम और जन्म तारीख नहीं लिखी हुई है। इसका मतलब है कि आपका पीपीओ जॉइंटली नोटिफाइड नहीं है और आपकी डेथ होने के बाद आपकी वाइफ को पेंशन नहीं मिलेगी, उनको फ्रेश फैमिली पेंशन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। और यदि आपके पीपीओ में जॉइंटली नोटिफाइड यानी आपके वाइफ का नाम और डेट ऑफ बर्थ है तो आपकी डेथ होने के बाद आपकी वाइफ को फैमिली पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगी। चलिए पांचवा पॉइंट देखते हैं। In your PPO your wife's name and और date of birth are wrong which do not exactly match with her Aadhaar card and PAN card.
यानी आपके पीपीओ में आपकी वाइफ का नाम और डेट ऑफ बर्थ में से कुछ भी एक या दोनों गलत है और ये यदि आधार कार्ड और पैन कार्ड के साथ मैच नहीं कर रहा है तो वाइफ को जब भी फैमिली पेंशन के लिए अप्लाई करने की ज़रूरत पड़ेगी तो उसकी फैमिली पेंशन अप्लाई नहीं हो पाएगी या अप्लाई हो भी जाएगी तो पेंशन नहीं मिल पाएगी। तो आधार कार्ड, पैन कार्ड और पीपीओ प्लस डिस्चार्ज बुक, इन सब में आपकी वाइफ का नाम और डेट ऑफ बर्थ सेम होना चाहिए। चलिए छठे पॉइंट पे गौर करते हैं। In your PPO your wife's date of birth is not written but only her age और ईयर ऑफ बर्थ is written. ये भी ध्यान रखने वाली बात है कि जो पुराने पेंशनर्स हैं उनके पीपीओ में उनकी वाइफ की डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखी रहती है, उसकी जगह उनकी एज या ईयर ऑफ बर्थ लिखी रहती है। तो आप समय पे अपने वाइफ का डेट ऑफ बर्थ प्रॉपरली आप पीपीओ और डिस्चार्ज बुक में मेंशन करवाएँ। सातवां पॉइंट देखें, इसके अनुसार correct names and date of birth of your all children are not endorse in your service records. इसका मतलब आपके बच्चों का नाम या जन्म तारीख या दोनों आपके सर्विस रिकॉर्ड में सही नहीं है तो जिला सैनिक बोर्ड के थ्रू सही करवा लें। चलिए आठवें पॉइंट में, you have applied for correction of name oblique date of birth of your wife और children in your service records and received part two order और नेवल पेंशन ऑर्डर और पीओआर फ्रॉम योर रिकॉर्ड ऑफिसेज। यानी आपने अपने वाइफ या बच्चों का नाम या जन्म तारीख में करेक्शन के लिए अप्लाई किया था और अप्लाई करने के बाद आपको पार्ट टू ऑर्डर या नेवल पेंशन ऑर्डर या पीओआर मिल चुका है, लेकिन आपने डिस्चार्ज बुक में जिला सैनिक बोर्ड से एंट्री नहीं करवाया और वेरीफाई नहीं करवाया, तो आज ही वेरीफाई करवा लें। इसकी पार्ट ऑर्डर की एंट्री होना बहुत ज़रूरी है। नौवां पॉइंट है, you do not have a joint pension account in bank with your wife though you have a jointly notified PPO. देखिए, पीपीओ में तो यदि वाइफ को जॉइंटली नोटिफाइड कर दिया है तो वो फैमिली पेंशन की हकदार हो चुकी है, लेकिन आपका जो पेंशन अकाउंट है वो जॉइंट अकाउंट नहीं है, तो पेंशन किस खाते में आएगी? तो पुराने जितने भी पेंशनर है उनका जो पेंशन है सिंगल अकाउंट में आ रहा है, कईयों ने जॉइंट करवा लिए हैं, लेकिन जितने भी पेंशनर है जिनका अभी भी सिंगल पेंशन अकाउंट है तो उस पेंशन अकाउंट को अपने नॉमिनी या एनओके के साथ में जॉइंट करवा लें। जो लेटेस्ट पेंशनर आ रहे हैं उनका ऑलरेडी जॉइंट अकाउंट में ही पेंशन आता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, you do not have an E C H S sixty four K B medical card, you never applied for E C H S card और do not have temporary slip. यदि आपके पास में थर्टी टू के बी का ई सी एच एस कार्ड है तो आज ही सिक्सटी फोर के बी के लिए अप्लाई कर लें, या अभी तक आपने ई सी एच एस कार्ड के लिए अप्लाई नहीं किया है और आपके पास टेम्परेरी स्लिप भी नहीं है, यदि आप फ्री कैशलेस ट्रीटमेंट चाहते हैं तो ई सी एच एस कार्ड के लिए अप्लाई कर लें।
अगला पॉइंट देखिए, your correct name and date of birth are not mentioned in your Aadhaar card and PAN card. Same is true for family members, may be only year is written in place of date of birth. कई एक आधार कार्ड जो पहले बने थे उनमें केवल ईयर ऑफ बर्थ लिखा हुआ है, या आपका नाम आपके सर्विस रिकॉर्ड और आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड के साथ मैच नहीं कर रहा है, तो ये छोटी सी गलती इसको ना मानते हुए समय पे Aadhaar card, PAN card, PPO और डिस्चार्ज बुक में सेम नाम रखें और आधार कार्ड और पैन कार्ड में गलत है तो सर्विस रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग सही करवा लें। चलिए अब बारहवां पॉइंट देखते हैं। इस पॉइंट को मैं बताऊं उससे पहले आपके रिक्वेस्ट आपसे कि टोटल 25 पॉइंट है, आपने 12 पॉइंट के ऊपर डिस्कस कर लिया है, आपने जान लिया है और वीडियो के साथ में अंत तक बने रहें और सभी इन 25 पॉइंटों को समझ लें, ये आपकी ज़िंदगी में बहुत काम आएंगे। इस पॉइंट के अनुसार you have not intimated your marriage to your record office as you have got married after retirement. कई एक पूर्व सैनिक ऐसे हैं जो रिटायरमेंट के बाद में किसी न किसी कारणवश शादी करते हैं। इस शादी की सूचना जिला सैनिक बोर्ड के थ्रू अपने रिकॉर्ड ऑफिस में नहीं देते हैं। यदि उस सैनिक की मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद उसकी वाइफ को पेंशन नहीं मिलेगी। तो ऐसे कोई सैनिक हैं तो जल्द से जल्द अपने वाइफ का जो साथ मैरिज का पार्ट ऑर्डर है उसका पार्ट ऑर्डर जिला सैनिक बोर्ड के थ्रू रिकॉर्ड ऑफिस से करवा लें। उसके बाद पीपीओ में नाम एंट्री करवा लें और डिस्चार्ज बुक में नाम एंट्री करवा लें और सर्विस रिकॉर्ड को अपडेट करवा लें। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, you have not intimated death of your wife to record office and published part two order. You have not change nominee in records and AGI और एनजीआई और एएफजीआईएस। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आपकी वाइफ की डेथ हो चुकी है और आपके बच्चे हैं, आपने अपने वाइफ के डेथ का पार्ट ऑर्डर नहीं करवाया और डिस्चार्ज बुक और पीपीओ में अपडेट नहीं करवाया, तो आपके ना रहते हुए या आप इस दुनिया में ना रहे तो आपके बच्चों को फैमिली पेंशन मिलने में बहुत सारी समस्याएं आएगी। तो आप ये कार्रवाई तुरंत करवा लें यदि किसी के साथ में ऐसा है तो। और इसी के साथ जो नॉमिनेशन है army group insurance, naval group insurance और airforce ग्रुप इंश्योरेंस, उसमें भी जो एनओके और नॉमिनी को अपडेट करवा लें। अगला पॉइंट देखें, यू हैव रीमेरिड, यानी आपने दोबारा से शादी की है और दोबारा शादी करने के बाद में बच्चे हो सकते हैं, लेकिन आपने जिला सैनिक बोर्ड के थ्रू अपने रिकॉर्ड ऑफिस को सूचना भेज के पार्ट ऑर्डर पब्लिश नहीं करवाए हैं तो तुरंत पब्लिश करवा लें। अगला पॉइंट देखिए, your second wife's name has not been endorsed in PPO when she is eligible. तो इसका मैंने आपको पहले ही बता दिया कि रीमैरिज आपने किया है तो आपके वाइफ का जो नाम है पीपीओ, डिस्चार्ज बुक और जॉइंट अकाउंट उनके साथ में खुलवा लें, ये सब कार्रवाई कर लें।
नेक्स्ट है you have not endorse your disable child's name in service records and PPO if eligible. साथियों, डिसेबल चाइल्ड को लाइफ टाइम पेंशन मिलती है एक माँ बाप के ना रहने के बाद। यदि किसी के ऐसा बच्चा है तो उस बच्चे का पार्ट ऑर्डर करवा के और उसका नाम पीपीओ और डिस्चार्ज बुक में और सर्विस रिकॉर्ड में अपडेट करवा लें। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, you have not taken dependent identity card of your wife and children. जिला सैनिक बोर्ड से EX-SERVICEMEN को तो आइडेंटिटी कार्ड मिलता ही मिलता है, उसके साथ ही पूरे डिपेंडेंट्स को भी आइडेंटिटी कार्ड मिलता है। तो यदि ऐसे कई ऐसे पूर्व सैनिक हैं और कई ऐसे पूर्व सैनिक हैं जिनके खुद के अलावा डिपेंडेंट के आइडेंटिटी कार्ड उन्होंने जिला सैनिक बोर्ड से जारी करवाए हुए नहीं है, तो जल्द से जल्द आप जिला सैनिक बोर्ड में जाके डिपेंडेंट के आइडेंटिटी कार्ड भी अप्लाई करके प्राप्त कर लें। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, you get pension from State Bank of India but your pension account has not been change into a DSP account. आपको पता होना चाहिए कि डीएसपी की सुविधा सर्विंग और रिटायर्ड दोनों सैनिकों को लागू है। यदि आपका भी अकाउंट एसबी अकाउंट यानी सेविंग अकाउंट है और डीएसपी में कन्वर्ट नहीं करवाया हुआ है तो आप जल्द से जल्द अपने बैंक में एप्लीकेशन देके, चाहे पेंशन का अकाउंट है चाहे सैलरी का अकाउंट है, उसको डीएसपी में कन्वर्ट करवा लें। अगला पॉइंट देखिए, you have not made a checklist for your wife about steps she will have to take after your death. एक सैनिक की ज़िंदगी में कई बातें जुड़ी रहती है और हर एक बात का उसके परिवार वालों को, वाइफ को पता नहीं होता है। यदि एक सैनिक दुनिया में ना रहे, EX-SERVICEMEN भगवान के पास चला जाए, तो उसका किस बैंक में खाता है, उस खाते का लॉगिन आईडी पासवर्ड क्या है, उसमें कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर करवाया, कौन सी ईमेल आईडी रजिस्टर है, उसका यूजर नेम, लॉगिन क्रेडेंशियल, ये सब चीज़ें अपने परिवार में बता के रखें, ताकि EX-SERVICEMEN के दुनिया में न रहने के बाद जहां कहीं भी जिस खातों में पैसा पड़ा हुआ है उन खातों को विड्रॉल करने का अधिकार आपके नेक्स्ट ऑफ किन को मिल सके। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, you have not told your wife where you have kept your various important service and civil documents. Ex-serviceman के जितने भी सर्विस डॉक्यूमेंट जिसमें पीपीओ, डिस्चार्ज बुक और इसके अलावा कोई कॉरेस्पॉन्डेंस किया हुआ है रिकॉर्ड ऑफिस और पीसीडीए के साथ में वो, और साथ में ही उसके पूरे सिविल एजुकेशन डॉक्यूमेंट और सिविल डॉक्यूमेंट जैसे कि आधार कार्ड, पैन कार्ड या ऐसे कुछ भी है, प्रॉपर्टी के कागजात हैं, तो आप अपने परिवार में ज़रूर बता के रखें, क्योंकि नहीं तो बाद में कई प्रकार की समस्याएं खड़ी हो जाती हैं। अगला पॉइंट देखिए, you have not shown various important offices to your wife such as, यानी आपने अपने वाइफ को जिला सैनिक बोर्ड, आपकी किस बैंक ब्रांच में खाता है, E C H S office, army station headquarter, airforce station, उसके बाद I N S Netaji, फिर C R S O office और सी एस डी ऑफिस, इन सब के बारे में नहीं बताया है, तो इन सब ऑफिसों से उनको अवगत करा दें।
अगला पॉइंट देखिए, you have not made a list of names and contact details of various important offices and persons for your wife. आप अपनी वाइफ को सभी रिकॉर्ड ऑफिसेज, बैंक और जहाँ जहाँ आपकी पेंशन से ताल्लुकात है उन सभी ऑफिसों के जो इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट नंबर होते हैं उसकी एक लिस्ट बना के ज़रूर दे दें। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, you have not mentioned nominees in for your pension and other bank oblique post office oblique account. जितने भी तरीके के जहाँ भी आपकी सेविंग्स रहती है और आपके पेंशन अकाउंट होते हैं, हर एक पेंशन अकाउंट और सेविंग अकाउंट या पोस्ट ऑफिस अकाउंट या एम आई एस आपका कुछ भी है, उसमें नॉमिनी ज़रूर रजिस्टर करवा के रखें ताकि आपके ना रहने के बाद उसमें जो भी पैसा है वो नॉमिनी को मिल सके। यदि उसमें नॉमिनी ऐड नहीं करवाया हुआ रहेगा तो वो पैसा लॉक हो जाएगा और गवर्नमेंट के सस्पेंस अकाउंट में चला जाएगा, और यदि किसी को लेना भी है तो काफ़ी साल लग जाएंगे। तो नॉमिनी को हर एक खाते के साथ में ऐड करवा के ज़रूर रखें। चौबीसवां पॉइंट है, you have not told your wife about various log IDs and password to open और operate your mobile phone, laptop, computer, other online bank accounts, financial accounts and ATM cards. इसके बारे में मैंने आपको पहले ही अभी बता दिया कि जितने ही भी आपके लॉगिन आईडी और पासवर्ड, एटीएम के पिन नंबर या लैपटॉप, कंप्यूटर, मोबाइल फ़ोन, इनके जो पासवर्ड है वो एक जगह कहीं पर लिख के रखें और अपने परिवार के सदस्य को या सदस्यों को बता के रखें ताकि आपके ना रहने के बाद उन चीज़ों से वो लॉगिन और ऑपरेट कर सकें। और लास्ट पॉइंट है, you have not made a clear will for your wife and family. आपकी जो भी हैसियत है या वसीयत है या जो भी प्रॉपर्टी है उसके बारे में एक विल फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट से साइन करवा के ज़रूर रख दें, जिसको कि आपके ना रहने के बाद जो प्रॉपर्टी मिल सके उसको ज़रूर एक्सरसाइज करवा के रखें। आप ये जो विल है परिवार के किसी भी मेंबर के नाम पे करवा सकते हो जिसको आप चाहते हो कि मैंने इसके नाम पे करना है, इसको ज़रूर करवा के रखें, रजिस्टर करवा के रखें, ताकि ऐसी कोई भी चीज़ जो लेफ्ट आउट हो जाए तो यदि आपने विल साइन करवा के रखी है तो इस विल के आधार पर आपका जो कोर्ट होगा वो प्रॉपर न्याय करेगा और विल के आधार पर जो वसीयत या आपके खातों में जो पैसे हैं या अन्य किसी भी प्रकार की जो जुड़ी हुई है ज़मीन जायदाद की, उसका अधिकार जिसके नाम पर विल करवाई है उसको मिल सके। अब फाइनली आपके लिए यही निवेदन है कि यदि ऊपर लिखे पॉइंट में से आपकी भी कोई जानकारी अपडेट नहीं है तो आज ही अपडेट कराएं। धन्यवाद, खुश रहें, स्वस्थ रहें। इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में फिर चर्चा करेंगे एक और लेटेस्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।